आज की वीडियो में हम जानेंगे कि राजपूत वीरांगनाओं ने जौहर क्यों किया था, ऐसी क्या मजबूरी आ गई कि राजपूत वीरांगना को आग में कूदना पड़ा। यह बात आज से करीब 500 साल पहले की है, जब akbar ने साठ हजार सैनिकों के साथ चित्तौड़गढ़ दुर्गा को चारों तरफ से घेर लिया। उसे वक्त चित्तौड़गढ़ दुर्ग में केवल 8000 सैनिक थे। अब युद्ध 8000 राजपूत सैनिकों का 60,000 मुगल पठानों से था। यह युद्ध काफी भीषण युद्ध हुआ। इस युद्ध में चित्तौड़ की धरती कप उठी। इस युद्ध में एक ही दिन में लगभग अड़तालीस हजार लाशें गिरी। राजपूत किले के अंदर से ही युद्ध कर रहे थे। अब वह समय आ गया था जब चित्तौड़गढ़ की धरती बलिदान मांग रही थी। अब चित्तौड़गढ़ की सैनिकों का बारूद खत्म हो गया था, तो चित्तौड़गढ़ के प्रमुख सैनिकों ने शाखा करने की सोची और मुगल सैनिकों पर ढाबा बोल दिया। मुगल सैनिकों पर राजपूत सैनिक शेर की भांति टूट पड़े। इस बीच वक्त आ गया था राजपूत वीरांगनाओं को अपना आत्मसम्मान बनाए रखने के लिए जौहर करने का। राजपूत वीरांगनाओं ने अपना आत्मसम्मान बनाए रखने के लिए जौहर करने की ठानी और सभी वीरांगनाएं एकत्रित होकर आग में कूदने के लिए तैयार हो गईं और सभी ने अपनी मर्यादा बनाए रखने के लिए आग में कूदकर अपनी जान का बलिदान दे दिया और चित्तौड़गढ़ की धरती गुंज उठी। चारों तरफ हाहाकार मच गया और चित्तौड़गढ़ की रानियां इतिहास लिखकर चली गईं। ऐसे राजपूत सैनिक और वीरांगनाओं के लिए जाना जाता है हमारा भारत देश। भारत देश में ऐसे कई वीर योद्धा जन्मे हैं और अपने बलिदान से इस देश को गौरव से भर दिया। ऐसे ही जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।